कुरोना वाइरस से कैसे बचे? सबसे पहले सिर्फ एक चीज जान लीजिए कि ये वाइरस फैलता कैसे है? ये फैलता है इन छीटों की वज़े से. अगर कोई छीट रहा है या खास रहा है तो ये छीटे जरूर उड़ेंगी. और अगर ये छीटे आपकी आँखों में, नाक में, मुह में चली गई, तो आपको इसकी लागत हो सकती है. तो अगर आपको कोई खासता हुआ या छींकता हुआ दिखे, तो उससे आधे से दो मीटर की दूरी बनाये रखें. या फिर उन्हें मास दीजिए या खुद पहन लीजिए. भीड़ वाली एरिया से दूर रहें. मैं जानता हूँ ये मुश्किल है, लेकिन कुरुना वाइरस की लागत वाले इंसान को पहचानना मुश्किल होगा. वो बिलकुल नॉर्मल दिखेगा, लेकिन हो सकता है वो इ माउस, लिफ्ट के बटन, कुरसी, टेबल और अगर गलती से आपने उन चीजों को छूलिया और फिर अपने हाथ को अपने आखों या चेहरे पर लगा दिया, तो आप भी इस वाइरस की चपेट में आ जाएंगे. ये वाइरस किसी भी चीज पर सिर्फ 48 घंटे ही रहता है और सबसे सही तरीका है साबुन से हाथ धोकर साफ रखें. इसलिए इन पांच सावधानियों का जरूर पालन करें. अपने हाथ बिलकुल कोहनी तक साबुन से 20 सेकंड के लिए अच्छी तरह धो दीजे. अच्छी तरह यानी हाथों के आगे और पीछे, उंगलियों के पाई पूरे 20 सेकंड तक करें. हापी बर्डे टु यू वाला गाना दो बार गा दीजे, 20 सेकंड तो ऐसे ही हो जाएंगे. अपनी खासी और छींकों को टीशू पेपर से कवर करें या मास्क पहन ले. याद रखें ये मास्क एक दिन से ज्यादा ना पहने और इसे सावधा पानी पूर्वक कच्रे के डब्बे में फेक दें. और फिर अपना हाथ साबुन से धो दें. जो बीमार हैं, उनसे दूर रहें. और उनकी चीजों को बिल्कुल इस्तमाल ना करें. अपने नाक, कान, आँखों को छूने से बचें. और सबसे महत्वपूर्ण हैं, अगर डॉक्टर से मिलें. आप सभी अपना ख्याल रखें और सुरक्षित रहें.